मॉब लिंचिंग का मामला एक बार फिर से सुर्खियों में है। आपको बता दें कि आज ही के दिन यानी अठारह मई को जमशेदपुर के बागबेड़ा थाना क्षेत्र के नागाडीह में बच्चा चोरी की अफवाह में एक बुजुर्ग महिला समेत तीन युवकों को भीड़ ने लाठी डंडे और पत्थर से पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया था। वहीं दुखद यह रहा कि पुलिस के मौजूदगी में यह सब हुआ और मौके पर फोर्स तक नहीं बुलाया गया। बच्चा चोरी की अफवाह के बाद हुई मॉब लिंचिंग कांड का कुछ लोगों ने घटनास्थल पर वीडियो बनाया था। वीडियो की सी डी एक महत्वपूर्ण साक्ष्य है जिसको फोरेंसिक जांच के लिए भेजा गया है। वहीं वीडियो की एफ एस एल रिपोर्ट अब तक नहीं आ पाना दुर्भाग्य है।
हो गया है कांड का हुआ, अभी तक एफ एस एल रिपोर्ट नहीं आया है और हम लोग हमेशा प्रयास कर रहे हैं कि जल्द से जल्द रिपोर्ट मंगाया जाए। अभी आयोग का भी एक आयोग का गवाही बाकी है, आयोग अयोध्या अवधेश अवधेश कुमार जी का, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि पहले एफ एस एल रिपोर्ट आ जाए ताकि न्यायालय में न्यायालय में जो भी निष्कर्ष निकलेगा वो सही निकले, क्योंकि हम लोग का डिमांड है कि सबको फांसी की सज़ा होनी चाहिए।
कोर्ट की तरफ से नोटिस देने के दो साल बीत जाने के बाद भी जांच रिपोर्ट नहीं आई है। पुलिस का कहना है कि इस मामले में पुलिस के द्वारा तमाम गवाहियां कराई गई है और पुलिस एफ एस एल जांच रिपोर्ट के इंतजार में है, जो लैब से सीलबंद के तौर पर आएगा। वहीं उत्तम और उनके परिवार का कहना है कि दो हज़ार उन्नीस के सरायकेला में हुए तबरेज कांड ने खूब सुर्खियां बटोरी थी, मुआवजे भी मिले, नेताओं ने सुधि भी ली, मगर नागाडीह कांड के पीड़ितों को झारखंड के नेताओं ने भुला दिया। घटना के चश्मदीद और मृतक के भाई उत्तम वर्मा हर साल इस घटना की बरसी पर घर पर ही श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन करते हैं।
इंसाफ देखिए, मॉब लिंचिंग की घटना थी और मेरा भाई जो है निर्दोष मारा गया इसमें, और प्रशासन के सामने, प्रशासन के मौजूदगी में मारा गया। और हम चाहते हैं कि कल तक इसमें फांसी से कम नहीं होना चाहिए। और एफ एस एल रिपोर्ट जो आज दो साल से मंगाया जा रहा है, लेकिन और चंडीगढ़ तो कोई मतलब दो दिन या एक सप्ताह बहुत ज़्यादा मतलब आ जाना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी मतलब इतना लेट होने के बाद मतलब दो दो साल तो बहुत ज़्यादा हो जाती है। इसमें इसमें एस एस पी साहब को भी बोला गया, जो अभी नए प्रभात कुमार जी आए हैं, अभी छः महीने से उनको भी बोला जा रहा है, लेकिन अभी तक कोई मतलब कुछ मतलब अभी अभी तक मतलब कुछ आ ही नहीं रही। मतलब क्या हमको समझ नहीं आ रहा कि ऊपर से क्या दबाव है या सरकार का सरकार का कुछ इसमें है। सरकार एक तरफ बोलती है कि हम कल मॉब लिंचिंग में कल विधेयक पास पास करेंगे, लेकिन कुछ क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, सब कहानी उसका वहीं का वहीं आ गया, कुछ उसका परिभाषित नहीं किया गया, दो समझे ना। और इतना बड़ा नरसंहार में मतलब जब आप लोग इंसाफ के लिए खड़ा नहीं रहिएगा तो आज छः साल होने जा रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं त्रुटि है।
News Wing के लिए जमशेदपुर से गंगाधर पांडे की report।
Tufcon X T six hundred H C R T M T Rewa। पहले भी बोला था, अगर घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ
तो आप भी दिखा सकते हैं अपनी हीरोपंती टफकॉन एक्स टी के साथ।